ओके स्टुडेंट तोड़ वी विल दू एक्ससाइल नंबर 1.6 और इसमें ओली वन फॉम्ला हम यूज करेंगे यह नंबर आफ एक्स यूनियन वाई इस इक्वल टू नंबर आफ एक्स प्लस नंबर आफ वाई माइनस नंबर आफ एक्स इंटर्सेक्शन वाई नंबर आफ एक्स यूनियन वाई का मतलब एक्स और एक्स और वाई को मिला के दोनों हो नंबर आफ एक्स मतलब एक्स में एक्स सेट में कितने अलिमेंट है नंबर आफ एक्स इंटर्सेक्शन वाई का मतलब एक्स और एक्स और वाई जो ऐसे अलिमेंट जो एक्स और वाई दोनों में तो इसके according हम first question करेंगे first question में क्या given है first question number of x मतलब x set में कितने element है 17 number of y y set में कितने element है this is 23 number of x union y इसमें कितने element है 38 तो मैं find क्या करना है number of x intersection y मतलब ऐसे कितने element है जो x और y दोनों में start करते हैं यही formula यूज करेंगे हम number of x union y is this is 38 38 is equal to number of x 17 plus 23 minus यह हमें find करना है तो यह कितना 38 is equal to 40 minus number of x intersection y यह कितना हो गया यह हो गया इसको इधर ले आएंगे number of x intersection y is equal to 40 minus 38 means 2 मतलब ऐसे कितने element है जो x में भी है और y में भी है 2 element right next question करते है next question question number 2 you can do question number 3 also you can do okay question number 3 इसने total people given है वो कितना है 400 और उसमें हिंदी बोलने वाले कितना है question पढ़ लेना इसमें हिंदी बोलने वाले है 250 और इंग्लिस बोलने वाले है 200 तो आपको बताना है कि ऐसे कितने people हैं जो हिंदी और इंग्लिस दोनों बोलते हैं चीक है ना समझ में आया total कितना है total को मैं लिग लेता हूँ पहले हिंदी को हिंदी को लिग लेता है h हिंदी बोलने वाले हिंदी बोलने वाले को किसे रिपर जेट कर रहे हैं h से और इंग्लिस बोलने वाले को E से तो ऐसे कितने हैं जो हिंडी बोलते हैं number of H is equal to है कितने 250 number of E इंग्लिस बोलने वाले कितने हैं 200 और total कितने हैं total number of H union E is equal to 400 हमें क्या बता रहा हैं हमें बताना है जो हिंडी और इंग्लिस दोनों बोलते हैं बेटा जहां पर भी दोनों बोलत मतलब common ऐसी बात आजाएं तो उसका मतलब होता है intersection तो हमें intersection बताना है तो start करते हैं तो formula होई number of H union E is equal to number of H plus number of E minus number of H intersection E इसकी कि इतनी वेली 400 is equal to 250 plus 200 minus यह में फाइंड करना है तो इसको इधर लिआएंगे number of H intersection E is equal to इनको आड करेंगे तो 450 minus 400 यह इधर जाएगा इसकी जाएगा 400 तो number of H intersection E मतलब ऐसे कितने आदमी है जो हिंदी और इंग्लिश दोनों बोलते हैं तो वो आजाएगे 50 इसकी है आपका solution सभी question इसी तरह करने है राइट ओके थेंक्यू पर बोपनों प्रेट बोžा आपका तरह करने हैं